आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ वन पॉट रेसिपी जो कि बहुत ही आसानी से बनेगी। south Indian recipe अब आपको अलग अलग सांभर, रसम, चावल बनाने की ज़रूरत नहीं है, एक साथ बनाएंगे। टेस्ट इतना बढ़िया, जब खाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। किसी भी टाइम बना सकते हैं इसको। तो एक कप लिया हमने बनाने के लिए इसको। एक कप में चौथाई कप हमने अरहर की दाल ली है, तो एक कप हम लेंगे टुकड़ा वाला चावल। आप कोई सा भी चावल ले सकते हैं, लेकिन south Indian recipe में टुकड़ा चावल से बहुत अच्छी रेसिपी बनती है। इन दोनों को हमने भिगो दिया करीबन आधे घंटे के लिए और देखिए फूल के सब कुछ डबल हो गया। और आइए अब हम देखते हैं, थोड़े से इमली के टुकड़े को भी हमने गर्म पानी में भिगो दिया था। इसके लिए इमली बहुत ज़रूरी है, इमली से बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। कड़ी पत्ता चाहिए और कुछ मसाले चाहिए हमें, नॉर्मल मसाले। और इसको बनाएंगे हम मूँगफली के तेल में, ग्राउंडनट ऑयल। तो एक प्रेशर कुकर लेंगे, इसमें दो बड़े चम्मच हम ऑयल डाल देंगे। आप इसमें कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं या फिर आप वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं। दो बड़ी लाल मिर्च लिए हैं, राई छोटी बड़ी राई, जीरा और मेथी दाना और थोड़ी सी हींग लेके हम इसमें डाल देंगे। इसको तड़कने देंगे। साउथ इंडियन मसाले हैं, उन्हीं को ही हमें डालना है। छोटी राई, बड़ी राई, मेथी दाना, जीरा, बड़ी मिर्चें जो लाल वाली मिर्चें होती हैं ना, सूखी वाली, उनको तोड़ के डाल दिया और इसमें बीस पच्चीस कड़ी पत्ते डाल दिए। कड़ी पत्ते का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। प्रेशर कुकर में ही बनाएंगे इसको हम। और एक प्याज को डाल, तो पहले से हमने डाल दिया इसमें दो लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई। लहसुन का फ्लेवर भी इसमें बहुत अच्छा आएगा। और एक बड़े प्याज को स्लाइस करके हमने इसमें डाल दिया। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना, बस थोड़ा सा पकाएंगे इसको। हरी मिर्च दो डाल दी हमने, थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दी। और इसमें जाएंगे कटे हुए, हमें पीस के नहीं डालने, कटे हुए डालने हैं चार से पाँच टमाटर। और ये जो चावल बनके तैयार होंगे रसम चावल, हमारे तीन से चार लोगों के लिए एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ये बनेंगे अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो। अब इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितने दाल चावल हैं। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब प्याज को तो हमें ज़्यादा नहीं भूनना था, लेकिन टमाटर को हमें अच्छी इतना पकाना है कि एकदम से गल जाए टमाटर जो हैं, कटे हुए टमाटर। और टमाटर को अच्छे से हम चलाते हुए पकाते जाएंगे, कम से कम पाँच से छः मिनट लगेंगे इस मसाले को भुनने में। और जब आप देखेंगे इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, ऐसे हमें लग रहा है सांभर की खुशबू आ रही है। अब हमें क्या करना है, सांभर मसाला लेंगे हम एक चम्मच, एक चम्मच सांभर मसाला लेंगे। इसमें एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डालेंगे और चौथाई चम्मच हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि इसमें रसम का फ्लेवर चाहिए तो काली मिर्च ज़रूर डालिएगा। और चौथाई चम्मच डाला है गरम मसाला और इसमें डालेंगे पानी। जैसे ही इसमें डालेंगे पानी तो सभी जो मसाले ना एकदम से जैसे गीले होंगे, इनमें इतनी बढ़िया खुशबू आने लग जाएगी, एकदम ताज़ा मसालों के बराबर हो जाएंगे ये। और अब इस टमाटर के प्याज के पेस्ट में इन गीले किए हुए मसालों को डाल देंगे। थोड़ा सा पानी हमने और डाल दिया बाउल को धो के। और इसको देखो टमाटर, मैं देख रहे हैं ना, टमाटर एकदम मैशी मैशी हो गए हैं। इतना ही हमें इसको मैश करना है।
और इसमें डाल दी हमने आधी चम्मच शक्कर, गुड़, शक्कर कुछ भी डाल सकते हैं आप। अब ये अरहर की दाल जो चौथाई चम्मच, चौथाई कप दाल थी ना, फूल के देखो कितनी हो गई है। दाल भी डाल दी, चावल भी डाल दिए। अब इनको आपस में भूनेंगे, जो इसमें मसाला अंदर तक रम जाए, आपस में दाल, चावल, सब मसाले आपस में मिक्स हो जाएँ। आज से पहले आपने ये रेसिपी बिल्कुल नहीं बनाई होगी, एक बार मेरे कहने से इसको ज़रूर ट्राई करना। बहुत यम्मी बनी थी, बहुत ज़्यादा। मैंने सोचा इसको क्यों ना बना के ट्राई किया जाए। अब इमली का एक कप पानी में जो भिगो रखी थी वो इमली हमने डाल दिया पानी इसमें, और इस इमली को आप दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं पानी में डाल के फिर से। अब देखिए पानी हमें कितना डालना है। एक कप इमली का पानी डाल दिया और एक, दो, तीन और चार, पूरे चार कप पानी हमने डाला है चावल से, और इमली का समेत हमने पाँच कप पानी डाल दिया इसमें। और पाँच कप पानी डालने के बाद एक कप चावल थे तो पाँच कप पानी। अब हम प्रेशर कुकर का लगा देंगे लिड, और जैसी लिड लग जाएगी इसमें हाई फ्लेम पे दो से तीन सीटी लेंगे और स्लो गैस पे पाँच मिनट पकने देंगे। फिर गैस को ऑफ़ कर देंगे और अपने ही प्रेशर में इसको ठंडा होने देंगे। और जैसे ही प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा इसको खोलेंगे और देखिए, वाह कितने बढ़िया हमारे रसम चावल बनके तैयार हुए हैं। कोई कह ही नहीं सकता कि हमने इनको एक साथ बनाया है। ऐसे लग रहा है चावल में हमने ऊपर से इसमें रसम डाली है। एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी के बनके तैयार हुए हैं। हमने थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दी कट करके और साथ में ही एक चम्मच हमने डाल दिया बटर। बटर ऑप्शनल है, आपको मन करे तो डालिए, लेकिन इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। आप घी भी डाल सकते हैं एक चम्मच। इसको मिक्स करेंगे और आइए मैं प्लेट में डाल के दिखाती हूँ। वाह सुपर यम्मी, इतने बढ़िया, मैं बता नहीं सकती आपको। टेस्ट जब आप बनाएंगे ना तब आपको अलग से रसम चावल राइस कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ एक ही पॉट में आप इकट्ठे रसम चावल सांभर चावल बना के तैयार कर सकते हैं। और टेस्ट की मैं गारंटी लेती हूँ, अगर आप परफेक्ट तरीके से बनाएंगे, एक एक चीज़ को फॉलो करेंगे तो बहुत बढ़िया औसम टेस्ट आएगा। तो देखिए इसमें हमने ऊपर से धनिया पत्ती से, कड़ी पत्ते से और हल्का सा बटर डाल के गार्निश कर दिया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आगे आगे से आगे शेयर करना और बना के ज़रूर देखना, कमेंट ज़रूर शेयर करना। Thank you for watching.